हेलो फ्रेंड्स, ओके, एग्ज़ाम के अंदर में कॉमन क्वेश्चन जो आता है वो है ऑब्जेक्टिव में ही कि पार्टनर्स के Capital Account कितने तरीके के होते हैं। तो आंसर है दो। एक होता है जिसको हम बोलते हैं फिक्स कैपिटल मेथड और दूसरा है जिसको हम बोलते हैं फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। अब फिक्स कैपिटल मेथड का मतलब हो गया जहाँ पे बेसिकली दो पार्टनर्स के अकाउंट बनाए जाएँगे। एक जहाँ पे कैपिटल हम फिक्स किया जाएगा वो बोला जाएगा फिक्स कैपिटल मेथड, और जो भी बदलाव करना है तो वो चेंजेस करने के लिए एक सेपरेट अकाउंट खोल देंगे और उस कैपिटल उस अकाउंट का नाम रख दिया जाएगा Current Account. यानी कि जहाँ पे दो अकाउंट बनेंगे, एक फिक्स्ड एक कैपिटल, तो उस मेथड का नाम होता है फिक्स कैपिटल मेथड। और जहाँ पे सिर्फ एक ही अकाउंट बनेगा, जहाँ पे कोई कैपिटल फिक्स नहीं रखा जाएगा, इनिशियल अमाउंट का कैपिटल भी उधर ही आएगा, सारा चेंजेस भी उधर ही होगा, मतलब सारा फ्लक्चुएशन वहीं हो रहा है, तो वो बन जाएगा आपका फ्लक्चुएटिंग मेथड। फिक्स का मतलब है जहाँ एक अकाउंट के अंदर में पैसे आप फिक्स करोगे और दूसरा सारा बदलाव दूसरे अकाउंट से करोगे। दूसरा मेथड है जिसको मैंने बोला है फ्लक्चुएटिंग, यानी कि वहाँ पे बनेगा सिर्फ एक अकाउंट। तो कैसे याद रखना है, फिक्स का मतलब है दो मेथड, फ्लक्चुएटिंग का मतलब है एक मेथड। यानी कि फिक्स का मतलब है दो Capital Account, फ्लक्चुएटिंग का मतलब है एक Capital Account. ठीक है, याद रहना। चलो बाय, थैंक यू। और वीडियो सब समझ रहा है, कुछ डिफ़िकल्टीज है तो आप लोग अपडेट कीजिए, मेंशन कीजिए, कमेंट में मेंशन कीजिए। और वीडियोस अगर पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियोस को ज़रूर लाइक करो। चलो बाय, थैंक यू एवरीवन।